जैनिको जी महराज ऐसा जान प्रतीत होता है कि राज्जी में ग्रोर आसान्ती फैल चुकी है और इसके कारण को पता लगाना अति आशक हो गया है जी महराज तो मैं सोच रहा था कि राज्य का ब्रमार बिना किसी को बताय किया जाए जी महराज इसलिए राज्य ब्रमार के लिए कल प्राता काल है आपको एक रत की ब्यस्था की जाए रुकम महराज पर एक दूबिदा है महराज क्या महाराज अगर आप रज से भर्मण करेंगे तो गाओं की सारी जनता आपको पहचान जाएगी महाराज और इस प्रकार राज की दुर्दसा के बारे में आप नहीं जान पाएंगे तो क्या करना चाहिए वाद महाराज अगर आप राज का भर्मण पैदल करेंगे तो उत्तम रहेगा महराज हाँ सही कहा आपने मैं पैदल ही राज का ब्रमण करूँगा ए भाईया यह देखो लगता है कि यह महराज है हमारे परंतु भाईया यह राज ब्रमण क्यों कर रहे है ओ भी पैदल ना हाथी ना घोड़ा पैदल राज का ब्रमण कर रहे है अरे भाईया चलते चलते मैं ठग्या हूँ पूरी राज में तो सांती दिख रही है फिर यह असांती की बात किसने फैलाई अच्छा चलो कहें चलकर बिस्राम कर लेता हूँ अरे बच्चों तुमनों कहां चले जाते हूँ खाना वना नहीं खाओगे हाँ मम्मी खाएंगे मैं भी खाओँगा मम्मी अच्छा तुमनों के पापा कहा है वो तो पता नहीं है मम्मी अरे भग्यवान सुनती हो कहां हो बिट्टू की मम्मी किदार हो निकलो निकलो हाँ बोलिए कहां बेते आप खाना नहीं खाना आगया ये देखो कौन आया है मैं किसको लेकर के आया हूँ कौन आई ये ये हमारे महराज है महराज महराज की जैह हा सिर्वाद महराज आप कुछ देर हमारे यहां बिस्क्राम कीजिए ठीक है वाद अरे मैं क्या करूं कितना देर से बैठा हूँ और राज भरमर भी कर लिया ऊपर से पेट खराब है लगता है लेट्रिंग जाना पड़ेगा कहा जाऊं अगर इन लोगों से पूछूँगा तो सरमिंदगी आएगी क्या करूँ हाँ ये ठीक रहेगा अरे ये महराज क्या कर रहे है अरे तुम कब आए अरे महराज कोई बात नहीं हम लोगों को बता देते ठीक है महराज अभी मैं आता हूँ क्यों न ये गया है तब तक मैं यहां से खसक लूँ क्योंकि सवाल अब इज़त पर बनाई है अगर ये लोग किसी को बोल देंगे तो मेरी क्या इज़त रह जाएगी अरे इदर तो बहुत लोग है जल्दी से भागो इदर से अरे गावालो वो देखो राजा जी गुसा होके भाग रहे हैं क्या क्यों भाग रहे हैं अरे रोको उनको रोको रोको अरे महराज रुकी रुकी क्यों भाग रहे है महराज और आपके हाथ में क्या है अरे वद्स कुछ नहीं है दिखाएए तो ओनाई मत सम Tucson अरे लय कंस कुछ श weश्स कुछ अरूकी र jagळएएएएएएएबर भाग रहे इसद़ नहीं ही Rick